दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel पे। और आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं Tata Punch pure की 1.2 लीटर में। और ये जो आप प्रोफाइल देख रहे हैं साइड से, काफ़ी प्रीमियम लुक है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इस कार की डिमेंशन और कैपेसिटी की। तो लेंथ अड़तीस सौ सत्ताईस एम एम मिल जाती है और विड्थ मिलती है सत्रह सौ बयालीस एम एम, हाइट मिलती है सोलह सौ पंद्रह एम एम और यहीं पर व्हील बेस चौबीस सौ पैंतालीस एम एम के इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ से देखते हैं तो कुछ लुक काफ़ी अच्छा यहाँ पर दिखता है और बीचों बीच में टाटा की ब्रांडिंग मिल जाती है। इंजन की अगर बात करें तो इंजन इस कार के अंदर 1.2 लीटर रिवोट्रॉन इंजन ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी में मिलता है। मैक्सिमम पावर जो कि छियासी पॉइंट तिरसठ B H P power generate करता है छह हज़ार आरपीएम पर। और वहीं पर टॉर्क एक सौ पंद्रह एन एम पावर जनरेट करता है बत्तीस सौ पचास आरपीएम पर। तीन सिलेंडर इंजन इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा, तो ये काफ़ी अच्छा है। अब सबसे पहले यहाँ पर टाटा की ब्रांडिंग आपको देखने को मिलेगी और पंच में यहाँ पर हॉर्न के लिए काफ़ी स्पेस मिलता है जिससे कि आवाज़ तेज आए। यहाँ पर इंडिकेटर और यहाँ पर कुछ लाइट इसकी प्रोफाइल इस टाइप से, हेलोजन हेडलैम्प इस टाइप से आपको देखने को मिलेंगे और फॉग लैंप आपको अलग से लगवाने पड़ेंगे। फ्रंट जो बम्पर है काफ़ी हैवी है, रेडिएटर पीछे की साइड में है और ग्राउंड क्लियरेंस काफ़ी ठीक ठाक इस कार के अंदर आपको देखने को मिलेगा। आप ये खुद ही देख लें तो काफ़ी ठीक ठाक ग्राउंड क्लियरेंस इस कार में मिल जाता है। अब यहाँ पर हम देखते हैं तो कुछ इस टाइप से हेलोजन हेडलैम्प जो दिखते हैं तो ये भी काफ़ी अच्छा फोकस मारते हैं लाइट का, तो ये भी ठीक है। अगर यहीं पर देखा जाए व्हील की बात करें तो इसमें एलॉय व्हील नहीं मिलते, टाटा की ब्रांडिंग यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी और फ्रंट में डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिल जाएंगे और व्हील साइज जो है वो पंद्रह इंच का, ऊपर की साइड में वाइपर मिल जाते हैं और यहाँ पर रियर व्यू मिरर पर इंडिकेटर आपको देखने को मिलेंगे। और यहाँ पर जो है कुछ इस टाइप से ब्लैक एंड वाइट का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है। आप खुद ही देख लीजिए, काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पर देखने को मिलता है। और यहीं पर हम बात करें थोड़ा सा इसकी एंट्री की, तो गेट को ओपन करके कुछ गेट इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। और, और आप ये देख रहे हैं तो गेट कहाँ तक खुलता है, ये भाई टाटा की कारों में होता है और किसी कार में नहीं होता। यहाँ से पावर विंडो फ्रंट की दो मिल जाती हैं, डुअल टोन में गेट है, स्पीकर बोतल होल्डर का ऑप्शन मिलता है, स्पीकर आपको अलग से लगवाने पड़ेंगे लेकिन जगह है कि लग जाते हैं। यहाँ पर सीट आगे पीछे आप कर सकते हैं, हाइट एडजस्टेबल सीट नहीं है, आप देख सकते हैं। और ये कुछ इस टाइप से एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं, सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखते हैं तो भाई पूरा डैशबोर्ड डुअल टोन में देखने को मिलेगा पंच का। तो ये ऐसी प्रोफाइल है, यहाँ से आप देखें तो तीन पैंडल और यहाँ पर कुछ स्पेस और यहाँ पर एसी वेंट मिल जाता है और की का ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। की काफ़ी ठीक ठाक है, आप ये देख सकते हैं, पावर की इसमें नहीं है। और यहाँ पर एसी वेंट मिल जाता है, तो मुझे तो काफ़ी ठीक लगा। एसी वेंट का लुक भी काफ़ी प्यारा है और यहाँ से लाइटों को जला सकते हैं, इंडिकेटर दे सकते हैं, तो ये मिलता है। इधर से वाइपर को चला सकते हैं और यहाँ पर टाटा की ब्रांडिंग स्टीयरिंग पर आपको देखने को मिलेगी और यहीं पर एयर बैग आपको देखने को मिलेगा। ये, ये एयर बैग है, टाटा की ब्रांडिंग है। और यहाँ पर देखते हैं कि एडजस्टेबल स्टीयरिंग है या नहीं, तो एडजस्टेबल स्टीयरिंग बिल्कुल है यहाँ पर और इसको लॉक करके आप तभी चलाएंगे, वरना ऊपर नीचे होता रहेगा। अब थोड़ा सा यहाँ पर इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की बात करें तो इसमें touch meter, digital clock, digital odometer जैसे फंक्शन आपको देखने को मिलेंगे। तो ये काफ़ी अच्छा है और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा। यहाँ पर देखते हैं तो बीच में दो आपको एसी वेंट मिल जाते हैं और यहाँ से चारों इंडिकेटर को एक साथ आप जला सकते हैं। तो भाई लुक बहुत अच्छा है अंदर से इसके। डैशबोर्ड का पूरा ब्लैक वाइट का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ पर देखेंगे तो एसी का पूरा सिस्टम यहाँ पर मिलेगा, हीटर का और कुछ स्पेस, और ये गियर लीवर फाइव फॉरवर्ड एक रिवर्स में, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और हैंड ब्रेक मिल जाते हैं यहाँ पर, और ये सीट बेल्ट को कनेक्ट करने का ऑप्शन, कप होल्डर, और यहाँ पर 12 वोल्ट का आउटलेट मिल जाता है। तो ये हैंड ब्रेक है, तो काफ़ी अच्छा है। ऊपर की साइड में मिरर मिल जाता है जो कि काफ़ी ठीक है। और यहाँ लाइट का ऑप्शन, यहाँ पर सनवाइज़र और वैनिटी मिरर नहीं मिलता, और हैंडल मिल जाता पकड़ कर बैठने के लिए। यहाँ पर भी वैनिटी मिरर नहीं मिलता। तो ये सीट बेल्ट का ऑप्शन यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगा। तो मेरे हिसाब से तो भाई interior काफ़ी बेस्ट है। और यहाँ पर आपको एयरबैग, एसी वेंट और ग्लव बॉक्स, और ये क्या स्मूथ तरीके से बिल्कुल ओपन हो जाता है बहुत ही अच्छे तरीके से। तो ये सारी प्रोफाइल कुछ इस टाइप से यहाँ पर थी। सीट काफ़ी कंफर्ट है, ये वाली सीट भी आगे पीछे हो जाती है, एडजस्टेबल सीटें हैं, आप खुद ही देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट सीटें इस कार में मिलती हैं। और यहाँ पर पावर विंडो का एक ऑप्शन हो जाता है, बाकी सेम चीज़ रहने वाली है, बाकी और कुछ भी गेट में चेंजेस नहीं है। तो ये मेरे हिसाब से तो भाई ठीक है, आप खुद ही देख लो कितना प्रीमियम लुक में पूरा डैशबोर्ड अंदर का interior लगता है इसमें, और interior में Features भी काफ़ी ठीक ठाक मिलते हैं। और यहाँ से कुछ इस टाइप से गेट को ओपन करते हैं और यहाँ पर लोगो लगा हुआ है 50 लाख कार सेल करने का। टाटा ने 50 लाख कारें सेल की हैं और इसके ओपन होने का, गेट ओपन होने का स्टाइल देखो कि पूरा खुल जाता है, इसमें कोई भी कमी नहीं होती। और यहाँ से पीछे वाली जो ये जो मिरर है इनको अप डाउन मैनुअल तरीके से ही किया जाएगा। पावर का ऑप्शन नहीं मिलता, पावर विंडो का ऑप्शन नहीं मिलता, लेकिन यहाँ भी डुअल टोन का ऑप्शन देखने को मिलेगा। कुछ स्पेस, बोतल होल्डर, स्पीकर का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको अलग से लगवाना पड़ेगा क्योंकि म्यूजिक सिस्टम इस वाले मॉडल में नहीं आता। और पीछे की सीटें फोल्ड हो जाती हैं, काफ़ी कंफर्ट है, बैठ के देख लेते हैं। और यहाँ पर स्पेस आप खुद देख लें काफ़ी है, सीट बेल्ट का ऑप्शन मिलता ही है सभी सीटों पर, इसमें कहीं भी ऐसा नहीं है कि कटौती की गई है, जो कि सेफ्टी के नाम पर एक बहुत बेस्ट फीचर मिल जाता है। तो ये कुछ इस टाइप से यहाँ पर हेडरेस्ट नहीं है, बहुत छोटे हेडरेस्ट हैं और मेरे हिसाब से ठीक है। स्पेस आप देख लें, लेग रूम काफ़ी है, हेड रूम काफ़ी है और यहाँ पर आपको पकड़ कर बैठने के लिए हैंडल मिल जाते हैं। तो ये सारी प्रोफाइल तो कुछ इस टाइप से थी। थोड़ा सा सेफ्टी फीचर के बारे में बात करते हैं तो इसमें एबीएस सिस्टम मिलता है, central lock, power door lock, child safety door lock, दो airbag, crush sensor, engine check warning, ये चीज़ें मिल जाती हैं। म्यूजिक के नाम पर तो इसमें कुछ नहीं मिलता, म्यूजिक आपको अलग से ही लगवाना पड़ेगा इस वाले मॉडल में Tata Punch pure के अंदर। तो ये सारी ये प्रोफाइल कुछ ऐसी है, केबिन खुद ही आप देख लो कि interior कोई नहीं कह सकता कि ये एक छोटे बजट की कार है, लेकिन ठीक है भैया, काफ़ी अच्छा लुक है इसमें।
और यहाँ पर हम देखें तो सारे प्रोफाइल काफ़ी अच्छी लगी, मेरे हिसाब से तो काफ़ी बेस्ट प्रोफाइल है। और यहाँ से कुछ इस टाइप से आपको देखने को मिलेगा। अगर पीछे देखा जाए थोड़ा सा, हम पीछे भी मैं आपको दिखाऊंगा तो इसकी जो बूट स्पेस है वो की से ही खुलेगा, क्योंकि मुझे तो कोई ऑप्शन दिखाई नहीं दिया। और यहाँ पर आपको लाइट देख लें तो लाइट भी काफ़ी अच्छी है। और पीछे की साइड में रिफ्लेक्टर और रियर पार्किंग सेंसर, यहाँ पर एक लाइट दी गई है जब रिवर्स गियर डालते हैं तब। और ग्राउंड क्लियरेंस 190 एम एम का देखने को मिलेगा। और बूट स्पेस इस कार के अंदर काफ़ी बड़ा है। यहाँ पर टाटा की ब्रांडिंग पंच यहाँ पर लिखा हुआ है और वाइपर डिफॉगर का ऑप्शन नहीं मिलता। लगभग तीन सौ छियासठ लीटर का बूट स्पेस इस कार के अंदर मिलेगा। चार आदमियों को हाथ पैर बांध के इसमें डाल सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। स्टपनी का टायर भी मिल जाएगा। बहुत स्पेस है भाई, बहुत स्पेस है। और ये कुछ गेट की प्रोफाइल ऐसी है, हैंडल है पकड़कर बंद करने के लिए, तो ये भी काफ़ी अच्छा है। और पीछे से लुक काफ़ी अच्छा बेहतरीन है। और आप देख लें तो लुक में कोई भी कमी नहीं है। और इधर की साइड से देखा जाए तो कुछ इस टाइप से फ्यूल टैंक इसके अंदर लगभग सैंतीस लीटर का आपको देखने को मिलेगा। जो पीछे वाले व्हील हैं इनके अंदर ड्रम ब्रेक देखने को मिलेगा और मेरे हिसाब से काफ़ी ठीक है। अब सबसे मेन चीज़ बात कर लेते हैं इस कार के Price की। इस कार के Price की एक्स शोरूम जो कीमत है वो लगभग आपको छः लाख रुपए के समथिंग देखने को मिलेगी और वहीं पर ऑन रोड कीमत छः लाख बयासी हज़ार रुपये के समथिंग देखने को मिलेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।